हाँ जी, नमस्कार बच्चों। जैसे कि आपको पता है कि हम टेन प्लस टू के Wave Optics की revision series plus two board exam के लिए चला रहे हैं, जिसको हमने नाम दिया हुआ है ten plus two board revision series. इसके हमने तीन लेक्चर पहले अपलोड कर दी हैं, आप लेक्चर नंबर वन टू थ्री देख लीजिए। This is lecture number four. इसमें हम फाइव मार्क्स के क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। बहुत बार ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, बहुत बार PSEB में भी आ चुका है और CBSE एग्जाम में भी आ चुका है। तो बच्चों से बेनती है ध्यान से क्वेश्चन को समझें और मैं कोशिश करूँगा कि ब्रीफ में इसका मैथमेटिक्स में समझाया जाए। क्वेश्चन ध्यान से सुनिए क्या है। अगर ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आता है पेपर के अंदर, ठीक है, तो आपने कैसे लिखना है। Define interference of light, obtain the conditions for constructive and destructive interference. पहले तो इंटरफेरेंस का मतलब समझिए, the phenomena of redistribution of light energy due to the superposition of light waves from two coherent sources are called या इज नोन एज इंटरफेरेंस। पहले ध्यान सुनिए, ये मोनोक्रोमेटिक सोर्स होता है, यहाँ से हम वेव्स लेते हैं, ये यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, ऐसे करके, ठीक है। तो ऐसे यहाँ से वेव, एक यहाँ से वेव, ये दोनों सुपर इम्पोज होती हैं। यहाँ पे मैं इस समय जो थ्योरी है वो बहुत लिमिटेड बोल रहा हूँ ताकि मैथमेटिक्स ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। तो ये जो दो नैरो स्लिट्स हैं एस वन एस टू, ये फर्दर बन जाएँगी हमारी two coherent sources of light. Coherent sources of light वो सोर्सेज होते हैं जिनसे निकलने वाली waves either equal frequency, equal wavelength और जीरो फेज डिफरेंस के साथ निकलें या कांस्टेंट फेज डिफरेंस दोनों इंटरफेयरिंग बीम के बीच में रहे और वो टाइम के साथ टाइम चेंज ना हो। तो यहाँ से निकलने वाली सेकेंडरी वेवलेट्स जो होती हैं उनके बीच में फिर इंटरफेरेंस सुपरपोजिशन प्रिंसिपल लगता है। क्रेस्ट के ऊपर क्रेस्ट आ जाए तो कंस्ट्रक्टिव, क्रेस्ट के ऊपर ट्रफ आ जाए तो डिस्ट्रक्टिव। ये थोड़ी सी ब्रीफ थ्योरी सी। अब इसमें जो पहली वेव आ रही है, इसमें से वेव आ रही है, दोनों वेव का एम्पलीट्यूड अप्रोक्सीमेटली सेम मान सकते हैं, स्लाइटली डिफरेंट। तो जो फर्स्ट वेव आ रही है उसका हम मान रहे हैं एम्पलीट्यूड ए, सेकेंड वेव से जो वेव एमिट हो रही है सोर्स स्लिट एस टू से, उसको बी मान रहे हैं। मान लेते हैं कि ये दोनों वेव्स के बीच में फेज डिफरेंस वाई है, तो वैसे भी पता चल रहा है जो एस वन पी डिस्टेंस है वो not equal to S two P है, तो दोनों के बीच में पाथ डिफरेंस है। दोनों के बीच में क्या है, पाथ। तो S two P path is greater than S one P. अगर पाथ डिफरेंस हो तो फेज डिफरेंस भी होता है।
तो मान लो जो फ़र्स्ट वेव है साइनसोइडल है, उसको y equal to A sine omega t से दिखा रहे हैं। जो सेकेंड वेव है, उसमें फ़ेज़ डिफरेंस फाई है तो फाइव एंगल से सेकेंड वेव फ़र्स्ट वेव से आगे चल रही है। ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है। प्रिंसिपल ऑफ़ सुपरपोजिशन क्या कहता है? According to the principle of superposition resultant wave resultant wave का मतलब होता है हमने ऐड करना। A sine omega t plus B sine t को ऐड कीजिए। अब दोबारा लिखिए, जो रिजल्टेंट वेव है y A sine omega t plus B ये साइन ए प्लस ही फॉर्मूला लग गया। देखो sine A cos B plus cos A sine B ये हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिकल फ़ंक्शंस हैं। ध्यान से मैथ्स को करते जाइए। मैथ्स के स्टेप में कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। जहाँ भी डाउट आता है चैट बॉक्स के अंदर आप लिख सकते हैं। ध्यान सुनिए, अब ए बन गया है ओमेगा टी बी बन गया है फाई तो omega t is angle A phi is angle B sine A cos B plus cos A sine B तो ए की जगह पे ओमेगा टी लिख दीजिए और बी की जगह पे आप फाई पुट कर दीजिए इस फॉर्मूले में। तो आपके पास कुछ रिलेशन इस तरह का दिखेगा। तो हम ऐसे लिख सकते हैं y equal to A sine omega t plus B से मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रैकेट खोलेंगे, B sine omega t cos phi plus B cos omega t sine phi. अब क्या करेंगे हम, फ़र्स्ट को ए साइन ओमेगा टी और इसमें देखिए ध्यान से ए साइन ओमेगा टी, ये देखो ध्यान से बेटे, ये फ़र्स्ट टू टर्म्स अगर हम ले लें, ठीक है, तो हमारे पास साइन ओमेगा टी दोनों में कॉमन आ रहा है, sine omega t is common, इसमें ए बचेगा, इसमें बी कॉस फाई बचेगा, तो A plus B phi B cos phi bracket के अंदर आ जाएगा। सिंपल मैथमेटिक्स है, जो इंटरफेरेंस थ्योरी थी वो लग गई। प्रिंसिपल सुपरपोजिशन लगाने के बाद रिजल्टेंट वेव निकाल रहे हैं, रिजल्टेंट वेव में से निकलने वाला उसका एम्पलीट्यूड निकालेंगे। ये थर्ड सेकंड टर्म आ जाएगी, थर्ड टर्म हमारी। अब हमने क्या करना है, ध्यान स्टेप नोट करना है। पहले हमने ये स्टेप था इंपॉर्टेंट, फिर दूसरा स्टेप हमारा ये है कि हमने क्या करना है, A plus B cos phi को आर कॉस थीटा लिख देना है और B cos sine omega B sine phi को ए कांस्टेंट है, बी एम्पलीट्यूड कांस्टेंट है, फाई फ़ेज़ डिफरेंस कांस्टेंट है। जो कांस्टेंट्स है उनको नए कांस्टेंट से पुट किया गया है। आर क्या है, आर जो रिजल्टेंट वेव बनेगी दो वेव्स को सुपर इम्पोज करने के बाद जो रिजल्टेंट वेव बनती है, ये रिजल्टेंट वेव होगी, उसका एम्पलीट्यूड are होता है। फर्स्ट वेव का एम्पलीट्यूड ए हो गया, दूसरे का बी हो गया, तो रिजल्टेंट वेव हो गया ए प्लस बी। तो resultant wave A plus B भी हो सकती है, ए माइनस बी भी हो सकती है, जहाँ कोई और भी आंसर हो सकता है। हमने इस A plus B cos phi जो सारे कांस्टेंट पैरामीटर्स हैं, उनको एक नए कांस्टेंट से पुट कर दिया है, आर कॉस थीटा, इसको आर साइन थीटा। अब बच्चों आपके दिमाग में आ सकता है कि ये आपने एज ए टीचर क्यों पुट किया, कैसे पुट किया, आपको कैसे समझ आया। रिजल्टेंट वेव देखो, जब हम दो साइन वेव्स को ऐड कर रहे हैं, हमारी Physics कहती है, हमारी मैथ्स कहता है, हमारा ट्रिग्नोमेट्री कहती है कि साइन वेव में साइन वेव ऐड करोगे तो रिजल्टेंट वेव साइन वेव ही बननी है। तो अगर हम ऐसे पुट करेंगे, साइन इसको ए मानेंगे, साइन ए, इसको कॉस बी, ये कॉस ए साइन बी, अगर इनको पुट करने के बाद जो रिजल्टेंट वेव इस फॉर्म में बन जाए, sine A cos B plus cos A sine B के फॉर्मूले में पुट हो जाए, तो रिजल्टेंट वेव भी हमें इसी फॉर्म में दिखेगी। मेरे ख्याल से बच्चों अब आपको समझ आया होगा। हाँ जी बच्चों, यहाँ तक समझ आया। मैंने इंपॉर्टेंट आर्टिकल लिया है, ये पंजाब बोर्ड, CBSE बोर्ड या किसी भी स्टेट बोर्ड में इंटरफेरेंस चैप्टर के दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, उनमें से फर्स्ट आर्टिकल हम ले रहे हैं। फिर दोबारा देखें, पेशेंस रखें और पेशेंस से पढ़ें, ठीक है, घबराएँ नहीं। हमने अब इसमें से आपको ये वाला पार्ट समझा दिया है, ये वाला पार्ट समझा दिया है, ये वैल्यू पुट कर दी है। अब हम फर्दर मूव करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है दुनिया में पेशेंस। मैथमेटिक्स के आर्टिकल करते समय जो डेरिवेशन बेस्ड आर्टिकल्स होते हैं उनमें सारा ध्यान से करना होता है। अगर हम पेशेंस लूज करेंगे तो कंफ्यूज हो जाएँगे आर्टिकल्स के अंदर। हमने यहाँ तक आपको दिखा दिया था। इसके बाद देखो वैल्यू पुट की गई है, A plus B cos phi को हमने पुट कर दिया है आर कॉस थीटा, और बी साइन फाई को पुट कर दिया है आर साइन थीटा। अब देखो ये कैसी इक्वेशन बन रही है, R common sine A cos B plus cos A sine B. A कौन है? ओमेगा टी। बी कौन है? थीटा। बी कौन है? थीटा। ध्यान से देखें फिर दोबारा, फिर दोबारा ध्यान से देखें तो ये रहा हमारे पास R sine omega t cos theta plus cos omega t sine theta. तो ये बन गया sine A cos B plus cos A sine B. तो रिजल्टेंट वेव साइन की फॉर्म में ही आ गई, आर उसका एम्पलीट्यूड हो गया, साइन ए प्लस बी हो गया, sine omega t plus theta क्या है? Theta is the angle made by the resultant wave with the direction of propagation. जैसे इसमें ओमेगा टी एंगल है, इसमें ओमेगा टी प्लस फाई है, तो रिजल्टेंट वेव का जो फेज एंगल है वो थीटा है। इस तरह से हम आगे चलेंगे। यहाँ तक आपको समझ आ गया है। अब इक्वेशन नंबर वन जो कह रहे हैं, जो भी आप कहना चाहो वो कह सकते हो, नेमिंग अपनी मर्जी से दे लेना, पेशेंस रखना है। ये एक मान लो इक्वेशन नंबर वन है। अब बच्चों आपके दिमाग में आ गया कि हम Conditions for constructive और Destructive Interference कर रहे हैं, अब इससे आगे कैसे प्रोसीड करें। ये स्टेप आपका मान लेते हैं टू हो गया, पहले वन हुआ था, अब ये टू हो गया। तो टू स्टेप के बाद अब हम आगे चलेंगे। हम क्या करने जा रहे हैं, ये रिजल्टेंट वेव का जो एम्पलीट्यूड are आया है इसकी वैल्यू निकालने की कोशिश करने लगे हैं। वो इक्वेशन वन को ध्यान से देखें, वाई वन जो है instantaneous value of first wave, instantaneous displacement of the first wave है, y2 instantaneous displacement of the second wave है, a amplitude of the first wave है, b amplitude of the second wave है, जो S1, S2 two coherent sources से निकलती हैं, इनको सेकेंडरी वेवलेट्स कहते हैं। डिटेल में अगर थ्योरी करें तो यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की थ्योरी आपको पढ़ लेनी चाहिए। फिलहाल हम मैथमेटिक्स की फॉर्म में जा रहे हैं। अब हम इसको स्क्वायर एंड ऐड करेंगे, इक्वेशन इसको y1 इसको ऐड करेंगे, इसको इस वाली इक्वेशन को ध्यान से देखें। इक्वेशन वन देख ली, इक्वेशन वन से इक्वेशन नंबर टू बन गई। इस ये, ये जो पार्ट देखो ध्यान से बैठे, अगर ये पार्ट देखें आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा, हम A plus B cos phi और B sine phi cos phi को स्क्वायर करें और ऐड करें, इससे हमारे पास आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी, वहां से आर आ जाएगा। आर क्या है, रिजल्टेंट है, इन दोनों वेव्स को सुपर इम्पोज करके रिजल्टेंट बनने वाली वेव का एम्पलीट्यूड। अब आगे स्टेप देखें, स्टेप देखें ध्यान से बेटे। A plus B cos phi का square plus B sine phi का square B square sine square phi इधर आर कॉस थीटा का whole square R square cos का theta plus R square sine का थीटा थीटा को स्क्वायर नहीं करते कभी भी एंगल को। कॉस थीटा का जो स्क्वायर होगा उसको कॉस के थीटा लिखते हैं, जो साइन थीटा का स्क्वायर है उसको साइन के थीटा लिख रहे हैं। बहुत बहुत बेसिक से पढ़ाया जा रहा है। तो डेरिवेशन किसी भी तरीके से हमें अंडरस्टैंड करनी है। ये हमारे पास बन गया ए प्लस बी का whole square A square plus B square plus two A B cos phi तो A square plus two A B cos phi plus B square cos square phi plus ये टर्म एज it is आ गई B square sine square phi right hand side में आर स्क्वायर कॉमन ले लेंगे कॉस का थीटा प्लस साइन का थीटा सबको पता है वन होता है। इधर देखेंगे लेफ़्ट हैंड साइड पे A square plus two A B cos phi plus B square common bracket में cos square phi plus sine square phi cos square phi plus sine square phi क्या होता है? ठीक है? ये वन होता है। साइन का थीटा प्लस कॉस का थीटा वन होता है। मतलब एंगल थीटा से लिख लो या फाई लिख लो, ये हमारी ट्रिग्नोमेट्रिकल रिज़ल्ट है। हमारे पास क्या बना? R square equal to A square plus B square plus two A B cos phi A square plus B square plus two A B cos phi अगर हम अंडर लेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा A square plus B square plus two A B cos phi under root अब ये क्या आ गया? दो वेव्स को सुपर इम्पोज करने के बाद <coughs> बनने वाली रिजल्टेंट वेव का एम्पलीट्यूड आ गया। एक डेरिवेशन को हमें समझने में हार्डली 10 से 15 मिनट लगते हैं। उसको दो बार राइटिंग में प्रैक्टिस कर लो मैथ्स के स्टेप्स को और आगे चलो। अब देखेंगे हम हम इसको ए आई आई क्या लिखा है? इंटेंसिटी इंटेंसिटी जो होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होती है। तो I R resultant intensity is equal to K R square K क्या है? कांस्टेंट प्रोपोर्शनैलिटी के को वन भी मान सकते हैं। आर स्क्वायर हो गया तो आर स्क्वायर की वैल्यू एक पुट करिए। A square plus B square plus two A B cos phi कहने के मतलब रिजल्टेंट वेव का एम्पलीट्यूड निकालने में हम कामयाब हो गए हैं। ठीक है, हमें समझ आ गया है, बिल्कुल क्लियर है। अगर इंटेंसिटी की फॉर्म में आर्टिकल चलाना है तो कोई इंटेंसिटी की बात होने वाली है। इंटेंसिटी क्या होती है? बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता है। Energy emitted by the source per second per unit area. If energy is more, intensity is more, intensity is more, energy is more. तो फ़र्स्ट वेव का जो एम्पलीट्यूड होगा, intensity proportional to amplitude square होती है। I A intensity of the first wave, I B intensity of second wave. तो आई ए क्या बन जाएगा? के ए स्क्वायर। आई बी क्या बन जाएगा? के बी स्क्वायर। तो के क्या है? कांस्टेंट प्रोपोर्शनैलिटी देखो यहाँ चल रहा है, K A square plus K B square plus two A B K cos phi. अगर हम ऐसे लिखना चाहें तो ये रिजल्ट कुछ इस तरह का दिखेगा। के ए स्क्वायर को हम आई ए लिखेंगे, के बी स्क्वायर को हम आई बी दिखा सकते हैं और टू ए बी को ये आ, आ, ए क्या बन जाएगा, देखो ए, ए क्या होगा फिर देखो ध्यान से, ये ए क्या होगा, इसमें टैब नहीं चल रहा बच्चों, थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ रही है, काइंडली कोऑपरेट कीजिए। तो मैं ये माउस से ही लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। इंटेंसिटी ऑफ ए का एम्पलीट्यूड, तो बी, बी क्या बन जाएगा, आई बी का अंडर, तो आई ए आई बी कॉस फाई, ये कॉस फाई ध्यान से देखिए, कॉस फाई अंडर से बाहर आएगा। यहाँ तक आर्टिकल बहुत बहुत बेसिक समझ आ गया। रिजल्टेंट वेव का एम्पलीट्यूड आ गया, रिजल्टेंट वेव की इंटेंसिटी आ गई। अब हमने स्क्रीन के ऊपर गिवन पॉइंट पी के ऊपर कब कब ब्राइट बैंड बनेगा, कब कब डार्क बैंड बनेगा, इस कंडीशन को डिस्कस करने जा रहे हैं। ध्यान से, पेशेंस, फिर पेशेंस, आराम से देखिए। ये इंटेंसिटी कब मैक्सिमम होगी, I A intensity of the first wave constant, intensity of second wave constant, I A constant, I B constant, depend किसके करेगी, रिजल्टेंट वेव की इंटेंसिटी हमारे पास कॉस फाई पे डिपेंड करेगी। Phi is the phase angle between the first wave and the second wave. ये बात समझ आ जानी चाहिए आपको। अगर इसने राइट हैंड साइड में मैक्सिमम होना है तो कौन वेरिएबल है, कॉस फाई। तो I, I resultant wave I R means intensity of the resultant wave should be equal to I maximum if cos phi is maximum. अगर राइट हैंड साइड में जो वेरिएबल है वो कॉस फाई है, अगर वो मैक्सिमम हो जाता है, कॉस की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, प्लस वन। कब होता है, cos zero, cos two pi, cos four pi, cos six pi, cos eight, cos eight pi, इन सब की वैल्यू वन होती है। इसलिए फाई की वैल्यू या तो जीरो लें या टू पाई लें, प्लस माइनस या plus minus four pi, plus minus six pi. ये जो जीरो टू फोर है इसको हम लिख लिया एम इंटीजर, आगे लिख लिया ब्रैकेट में टू पाई। तो एम की वैल्यू कहाँ से शुरू हो रही है, जीरो टू फोर, ठीक है। अब यहाँ क्या आ रहा है, एम की वैल्यू क्या आएगी फिर, जीरो, एम की वैल्यू जीरो पुट करेंगे, zero into two pi zero, one put करेंगे one two pi two pi, two put करेंगे फोर पाई, थ्री पुट करेंगे सिक्स पाई। इन कंडीशंस के अंदर अगर फेज डिफरेंस फाई इस इक्वेशन के हिसाब से लिखा जाता है, याद रखनी है, तो इंटेंसिटी जो I R wave से रिप्रेजेंट हुई है वो वैल्यू मैक्सिमम होगी, ठीक है। आगे एक होता है पाथ डिफरेंस, एक होता है फेज डिफरेंस, ठीक है। जो टू पाई फेज होता है, टू पाई फेज डिफरेंस जो होता है वो लैम्डा पाथ के बराबर होता है। टू पाई जो फेज होता है वो लैम्डा पाथ के बराबर होता है।
ये लिखा हुआ है path difference equal to wavelength lambda over two pi into phase. अगर इस इक्वेशन को हम पाथ डिफरेंस वाली इक्वेशन में शो करना चाहते हैं, मैं मैं दोबारा सुनो, मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि अगर फेज डिफरेंस इक्वेशन बतानी है तो ये कंडीशन हो गई कि दो इंटरफेयरिंग बीम के बीच में अगर पाथ डिफरेंस, दो इंटरफेयरिंग बीम के बीच में पाथ डिफरेंस अगर, दोबारा से फिर बच्चे देखोगे हम लोग, एक मिनट बेटे, ये प्रॉब्लम आ रही है शेयर करने में, जस्ट वेट। हाँ, यहाँ पे, यहाँ पे देखो बेटो, घबराना नहीं, पाथ डिफरेंस होता है delta x lambda over two pi into phase difference. अभी निकाला ना फेज डिफरेंस की वैल्यू आ रही है, प्लस माइनस अगर छोड़ भी देंगे m into two pi, plus minus को छोड़ दो, टू पाई से टू पाई कौन एम लैम्डा। अगर path difference delta x equal to m lambda है तो एम की वैल्यू जीरो वन टू से स्टार्ट होगी, तो पाथ डिफरेंस से भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बनती है और फेज डिफरेंस से भी बनती है। अगर फेज डिफरेंस वाली ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो भी रिजल्टेंट वेव की इंटेंसिटी मैक्सिमम है। अगर पाथ डिफरेंस से ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो भी रिजल्टेंट वेव की इंटेंसिटी मैक्सिमम है। पाथ और फेज अगर देखना चाहो तो मैं समझा देता हूँ थोड़ा सा। एक्चुअली ड्रॉ करने के अब टैब नहीं कॉन्टेक्ट हो पा रहा तो मैं माउस से ही कर रहा हूँ। ध्यान समझना बेटे, मेजर मेजर कंसेप्ट क्या है। ये देखो, इसको बोलते हैं लैम्डा। क्या बोलते हैं इसको? यहाँ तक वेव की लंबाई लैम्डा, यहाँ तक थोड़ा ड्राइंग में पूरा प्रॉब्लम आ रही बेटे, तो कर्सर नहीं, ये चल नहीं रहा टैब इस समय। ये देखो, ये एक वेव यहाँ शुरू हो रही है, एक यहाँ पहुँच रही है, यहाँ शुरू हो रही है। जो सेकंड वेव है ये वाली, ये फर्स्ट वेव से कितना आगे है? लैम्डा। लेंथ वाइज कितनी आगे है? लैम्डा। तो एंगल वाइज कितनी आगे है? Zero, ninety, one eighty, two seventy, three sixty. तो लैम्डा जो पाथ होता है वो थ्री सिक्सटी एंगल। तो लिखना बहुत मुश्किल हो रहा है इस समय क्योंकि ये लेक्चर चल रहा है, इसको बीच में रोक नहीं रहे हम, ये कंटिन्यूस रिकॉर्डिंग हो रही है। टू पाई फेज को टू पाई या एंगल को थ्री सिक्सटी, समझ आ गई बात? तो अगर पाथ को फेज में कन्वर्ट करना है तो लैम्डा इक्वल थ्री सिक्सटी, ठीक है, आगे देखो Conditions for destructive. अगर हम रिजल्टेंट वेव की इंटेंसिटी मिनिमम चाहते हैं तो हमें कॉस फाई को मिनिमम करना पड़ेगा। कॉस की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू कितनी होती है? Minus one. Cos कब कब माइनस वन होता है? कॉस वन एटी, प्लस माइनस भूल जाओ आप, कोई कॉस के अंदर cos of minus theta is equal to cos theta होता है, ये ट्रिग्नोमेट्रिक रिजल्ट है। अगर कॉस के साथ माइनस सिक्सटी लिखोगे तो भी आंसर कॉस सिक्सटी का ही आएगा, इसलिए यहाँ प्लस माइनस लिखा जा रहा है, घबराने की जरूरत नहीं है। ईच एंड एवरीथिंग अब ये शॉर्ट रिवीजन वीडियो में नहीं बताई जा सकती, फिर भी कोशिश कर रहे हैं कि हर कंसेप्ट को बता दें, तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो cos pi one eighty, cos three pi ये भी माइनस वन, कॉस पाई ये भी माइनस वन, पाई का मतलब वन एटी है, पाई का मतलब ट्वेंटी टू ओवर सेवन भी होता है। यहाँ पाई का मतलब ट्रिग्नोमेट्री के अंदर वन एटी डिग्री है। थ्री पाई का मतलब है five forty, three into one eighty, five into, जब जब ये integer one three five seven nine eleven thirteen means odd integral होगा, तब तब हमें फेज डिफरेंस इस तरह का मिलेगा और रिजल्टेंट वेव का इंटेंसिटी हमें, रिजल्टेंट वेव की इंटेंसिटी हमें क्या मिलेगी? मिनिमम। मिनिमम का मतलब, मिनिमम का मतलब समझ रहे हो? मिनिमम का मतलब क्या होता है? कम। ये देखो, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, पाई थ्री पाई फाइव पाई, कैसे लिख सकते हैं? M plus one over two into two pi. ध्यान से देखो, m start from zero one two three. M को हमने जीरो से रखा है, क्यों रखा है? क्योंकि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में भी हमने जीरो से स्टार्ट किया है, तो डिस्ट्रक्टिव में भी जीरो से कर सकते हैं। M minus one by two भी कर सकते हैं, m minus one by two भी कर सकते हैं, वहां पे एम वन से स्टार्ट होगा। कोई दोनों गलत नहीं है, दोनों ठीक है। हमने इजी करने के लिए, सिमेट्री करने के लिए कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के अंदर और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के अंदर एम की वैल्यू जीरो से स्टार्ट करी है, वो उसके हिसाब से मैथमेटिक्स बनाया है। तो एम की वैल्यू जीरो पुट करो, one by two into two pi, कला पाई बचेगा। एम की वैल्यू वन पुट करेंगे, one plus one by two into two pi, three by two into pi, three pi. M की वैल्यू टू पुट करके देख लो, फाइव बाई टू आ जाएगा, इंटू टू आ फाइव पाई आ जाएगा। तो जब जब इंटेंसिटी मिनिमम होगी, हमें एम की वैल्यू जीरो वन टू थ्री लेते हुए इस फॉर्मूले में पुट करनी पड़ेगी। डिस्ट्रक्टिव का मतलब है स्क्रीन के ऊपर हमें डार्क बैंड ऑब्टेन होगा। आगे फिर वही कंडीशन, पाथ डिफरेंस को फेज डिफरेंस में कन्वर्ट करने का formula, path difference equal to wavelength over two pi into phase. उम्मीद कर रहे हैं कि आपको समझ आ रहा होगा। ये देखिए ध्यान से, खत्म होने लगा article. This article is almost complete.
अब देखो, ये देखो लैम्डा ओवर टू पाई हो गया, ये फ़ेज़ डिफरेंस आ गया। फ़ेज़ डिफरेंस इस फॉर्म वाला डिस्ट्रक्टिव वाला पुट करेंगे, m plus one over two, one over two in two pi, ठीक है। ध्यान से देखो बेटे, दोबारा से देखो, ये फ़ेज़ डिफरेंस पुट हो गया, टू पाई से टू पाई कट गया, m plus one by two into lambda, plus minus को छोड़ दीजिए आप, अगर हम नहीं भी लिखते पेपर के अंदर तो नो प्रॉब्लम एट ऑल। तो अगर delta x path difference between two interfering beam is equal to m plus one by two lambda होता है और m की वैल्यू जीरो वन टू थ्री से शुरू करते हो, तो रिजल्टेंट वेव में स्क्रीन के ऊपर बनने वाला जो बैंड है यहाँ पे वो हमें डार्क बैंड मिलेगा। क्लियर हो गया आंसर? तो for destructive interference the path difference between two interfering beam should be an odd multiple of lambda by two. इसका आंसर आएगा लैम्डा बाई टू, एम की वैल्यू जीरो पुट करोगे, देखो lambda by one by two lambda, m की वैल्यू वन पुट करोगे, one plus one by two, three by two into lambda, ठीक है, टू पुट करोगे five by two lambda, three put करोगे three plus one by two, seven by two lambda, हमें क्या मिलेगा? Odd one three five seven nine eleven thirteen. तो मेरे ख्याल से बच्चों समझ आ जाना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, आपके ऊपर प्रेशर डाल के आपको समझा रहे हैं कि ये आर्टिकल याद करना है, सबने करना है, पेपर में आए ना आए, it's very very important article, बहुत बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। तो इंटरफेरेंस का Wave Optics का लेक्चर नंबर थ्री में मैंने Conditions for constructive Interference की बजाय फ्रिंज बिट्स का आर्टिकल लिया था, वो मैंने यूट्यूब पे भी डाल दिया है मेरे चैनल के ऊपर, और ठीक है गूगल लिंक से भी हम आपको गूगल लिंक प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे आपको समझ आए कर लीजिए, लिख लिख के प्रैक्टिस कीजिए, देख के लिखिए, पढ़ने का ये ढंग है, don't mind at all. Mathematics के देखो स्टेप मैं ध्यान से बोल लूँ, अब ओवरऑल स्टेप सारे रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। देखो सारे स्टेप देखो दोबारा से मैंने क्या किया, मैंने आर्टिकल स्टार्ट किया यहाँ से, देखते जाना जल्दी से। अब इसको कैसे क्विक रीजन करना है, हमने दो वेव्स लेनी है, एक का एम्पलीट्यूड ए लेना है, एक का बी, उनके बीच में फेज डिफरेंस फाइव मानना है। फर्स्ट वेव को भी साइन फॉर्म में लिखना है, सेकंड वेव को भी साइन फॉर्म में लिखना है, उनके बीच का फेज डिफरेंस फाइव है। हमने प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन लगा के दोनों के वेव्स के एम्पलीट्यूड को ऐड कर देना है, रिजल्टेंट वेव की डिस्प्लेसमेंट को ऐड करना है। इसको ओपन करते हुए मैंने साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा दिया है, sine A cos B cos A sine B, तीन टर्म बन जाएंगी। पहली और दूसरी टर्म में से साइन ओमेगा टी कॉमन लिया गया है, कुछ टर्म बचती है, थर्ड टर्म एज it लिखी गई है। अब ये दो टर्म बची है, इन दोनों टर्म में कुछ कॉन्स्टेंट्स आए हैं, A B cos phi, B sine phi. तो कांस्टेंट को एक नए कांस्टेंट से पुट किया गया है। पहली टर्म में A plus B cos phi था, उसको आर कॉस थीटा पुट किया गया है। सेकंड में जो बी साइन फाई है उसको आर साइन थीटा पुट किया गया है। क्यों पुट किया गया है? ताकि ये रिजल्टेंट वेव हमें साइन फॉर्म में ही नजर आ सके, और नजर आ भी रही है। देखो पुट करने के बाद R cos omega T cos theta sine omega T, R sine theta T cos omega T की फॉर्म में वेव कन्वर्ट होते जा रही है। आर कॉमन लेते हैं तो sine omega T plus R sine R common और sine omega T cos theta plus cos omega T sine theta बन रहा है। तो ये बन गया sine A plus B, A को मानेंगे ओमेगा टी, थीटा को मानेंगे बी। अब हमने क्या किया है, ये, ये जो इक्वेशन है इसको स्क्वायर एंड ऐड कर दिया है। लेफ्ट हैंड साइड को भी स्क्वायर करा, राइट हैंड साइड को भी स्क्वायर करा। लेफ्ट हैंड साइड में लेफ्ट हैंड साइड ऐड कर दी, राइट हैंड साइड में राइट हैंड साइड ऐड कर दी। लेफ्ट हैंड साइड को जो ओपन किया तो ध्यान से देखो ये स्टेप बन गए, ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B plus B square sine square phi. Right hand side में R square cos square theta plus R square sine square theta, R square common cos square theta plus sine theta one हो गया। तो लेफ्ट हैंड साइड में चार टर्म आई, चार टर्म में से दो टर्म में कॉमन ले लिया गया B square, cos square phi plus sine square की वैल्यू वन पुट कर दी गई। तो रिजल्टेंट वेव कुछ इस तरह की नजर आने लगी। रिजल्टेंट वेव का एम्पलीट्यूड आ गया A square plus B square plus two A B cos phi. देखो जल्दी जल्दी रिवीजन हो रही है तो पेशेंस रखते जाओ, पढ़ते जाओ, लिख लो, प्रैक्टिस करो। मैथ्स है, चाहे आप मेडिकल स्टूडेंट्स हो चाहे नॉन मेडिकल स्टूडेंट्स है, देख देख के मैथ्स लिखो। डेरिवेशन को दो बार देख के लिखो, फिर एक बार लर्न करके, दो तीन बार लर्न करके प्रैक्टिस करके लिखो। तो रिजल्टेंट वेव का एम्पलीट्यूड आ गया under root A square plus B square two A B cos phi. जो इंटेंसिटी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड होती है, एम्पलीट्यूड के स्क्वायर होती है। तो I R means intensity of the resultant wave equal to K R square, K constant है, के के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे सारे आंसर को। अब जो पहली वेव की इंटेंसिटी है वो प्रोपोर्शनल टू पहली वेव के एम्पलीट्यूड स्क्वायर पे है। दूसरे वेव की इंटेंसिटी है आई बी, प्रोपोर्शनल टू सेकंड वेव जिसका एम्पलीट्यूड ए है उसके स्क्वायर प्रोपोर्शनल है। तो intensity of the first wave K A square लिखा जा सकता है। Intensity of the second wave जिसको बी लिखा है उसको के बी स्क्वायर लिखा जा सकता है। तो अगर इस इक्वेशन में ध्यान से देखें, ये के ए स्क्वायर इसको आई ए लिख सकते हो, के बी स्क्वायर को आई बी, इस तरह से ए को आई ए का अंडर रूट, बी को आई बी का अंडर रूट, करते करते इंटेंसिटी वाली इक्वेशन इस फॉर्म में बन गई। यहाँ तक रिजल्टेंट वेव का इंटरफेरेंस का सुपरपोजिशन का कंसेप्ट था वो लग गया। अब हमें किस कंडीशन के ऊपर कंस्ट्रक्टिव मिलेगा और किस कंडीशन के ऊपर डिस्ट्रक्टिव मिलेगा। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में भी दो बार देखना है, एक बार फेज डिफरेंस से, एक बार पाथ से। अगर हम इस resultant wave intensity of the resultant wave I R को मैक्सिमम चाहते हैं तो हमें कॉस फाई की वैल्यू मैक्सिमम पुट करनी पड़ेगी। कॉस फाई की वैल्यू मैक्सिमम होती है वन, तो वन कब कब होता है? कॉस जीरो वन होता है। कॉस टू पाई का मतलब cos three sixty, four pi का मतलब समझो सेवन ट्वेंटी। इसी तरह से हम एक एक सर्कल पूरा करते जाएँगे। ये देखो ऐसे घूम के वापस आ जाएँ। थोड़ा सा बेटे कोऑपरेट करो, टैब is not working तो मैं माउस से ही कुछ डायग्राम बना रहा हूँ, ठीक है। तो 360 का मतलब हो गया जी एंगल 360 हो गया, दो राउंड लेंगे 720 हो जाएगा। तो अगर इस इक्वेशन को फेज डिफरेंस को phi equal to m into two pi form में लिख लें, एम की वैल्यू जीरो वन टू थ्री से स्टार्ट कर लें, तो हमें इस कंडीशन में कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिल सकता है। हिम्मत रखो, पढ़ते चलो, लर्न कर, मेरे साथ साथ ही लिखो, मेरे वीडियो को पॉज कर करके लिखो, ठीक है। कोई बहुत सिंपल लैंग्वेज में पढ़ाया जा रहा है क्योंकि एग्जाम बहुत क्लोज हैं, इसलिए ये Revision Series है। डिटेल सीरीज इससे भी और डिटेल में बताया जा सकता है। फॉर the time being हम 95% ऑफ द थ्योरी कवर कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। बीच में ये कुछ टॉपिक्स नहीं भी बोल रहे, बोल रहे हैं, लिख नहीं रहे, बता रहे हैं, ध्यान से वीडियो को सुनो। अब आ गया ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस तभी होगी जब ये आ गया हमारे पास पाथ डिफरेंस और फेज डिफरेंस को जोड़ने वाली ये इक्वेशन याद कर लेनी है। Path difference equal to wavelength over two pi into phase difference. तो फेज ये प्लस माइनस डालना छोड़ दो, पुट करोगे तो भी प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं करोगे तो भी कोई बात नहीं। तो लैम्डा ओवर टू पाई, ये फे, फेज डिफरेंस की वैल्यू आपके सामने ये रही, m into two pi, two pi से टू पाई कैंसिल। अगर डेल्टा एक्स की वैल्यू एम लैम्डा के बराबर आती है और m zero one two three से स्टार्ट होता है, एम याद रखो जीरो से स्टार्ट हो रहा है यहाँ, तो स्क्रीन के ऊपर गिवन पॉइंट पी के ऊपर हमें ब्राइट बैंड मिल रहा है, इंटेंसिटी मैक्सिमम मिल रही है। कंडीशन, अगर हम चाहते हैं इसी पॉइंट पी के ऊपर हमें डार्क बैंड मिल जाए तो इंटेंसिटी को मिनिमम होना पड़ेगा, I R should be I minimum. Minimum तब होगा जब cos phi minimum, cos phi का मिनिमम होगा जब माइनस वन, कॉस की वैल्यू कब कब माइनस वन होती है, कॉस वन एटी, कॉस की वैल्यू फाइव फोर्टी, वन, ये वन लिखा हुआ है, one three five seven pi, नाइन पाई। तो जब जब m की वैल्यू वन थ्री फाइव मतलब ये ऑड मल्टीपल आएगा वन थ्री फाइव तब तब फाइव की वैल्यू माइनस वन मिलती जाएगी। ठीक है, ये पेज दो बार लिखा गया यहाँ पे, ध्यान से फिर देख लें। ये देखो फाइव की वैल्यू को हम ऐसे लिख सकते हैं, इसी इक्वेशन को ऐसे लिख सकते हैं, pi three pi five pi को सेवन पाई को ऐसे लिख सकते हैं, m plus one over two into two pi. तो m की वैल्यू ज़ीरो पुट करके देख लो आप, m की value zero, one over two into two pi, two से टू कैंसिल, पाई आ जाएगा, तो पाई ये आ गया। अगर m की वैल्यू वन पुट करते हैं, one plus one by two, three by two, three by two into two, two से टू कट गया, थ्री बचा, थ्री पाई। ऐसे m की वैल्यू टू पुट करो, two plus one by two into two, two plus one by two means five by two, five by two into two, five pi. तो जनरलाइज इक्वेशन है फ़ेज़ डिफरेंस की, generalise equation phi equal to, अगर इस तरह से लिख लेते हैं याद करना इजी हो जाएगा, m starting from zero one two three. तो Destructive Interference तभी एक्ट करेगी जब इंटरफेयरिंग वेव के बीच में ये जो फ़ेज़ डिफरेंस फाई है वो टू पाई का क्या मिलता है हमें, क्या मिलता है, ऑड मल्टीपल। चलो लेट अस सी, ये पाथ डिफरेंस और फ़ेज़ डिफरेंस के बीच का कनेक्टिंग रिलेशन है, याद कर लीजिए। Path difference equal to wavelength over two pi into phase difference. तो वेवलेंथ की वैल्यू लैम्डा आ गई, पाई की वैल्यू टू पाई आ गई, इंटू फ़ेज़ डिफरेंस आ गया। तो फ़ेज़ डिफरेंस की वैल्यू ये पुट करेंगे, m plus one over two into two pi, ये वाला प्लस माइनस पुट करने की जरूरत नहीं है, इस बुक ने लिखा हुआ है, लिख दो तो भी ठीक है, ना लिखो तो भी चलेगा। तो delta x equal to lambda over two pi into two pi cancel, m plus one over two into, जहाँ पे लैम्डा नजर आएगा वो पाथ डिफरेंस वाली कंडीशंस है, यहाँ फाइव नजर आएगा, एंगल नजर आ रहा है पाई, वो फ़ेज़ डिफरेंस, एक एंगल है एक पाथ डिफरेंस है। ठीक है, दोनों कंडीशन, दो कंडीशन निकाल, कंस्ट्रक्टिव के अंदर दो आंसर निकालने हैं फ़ेज़ डिफरेंस के हिसाब से और पाथ डिफरेंस के हिसाब से। डिस्ट्रक्टिव में दो आंसर निकालने हैं फ़ेज़ डिफरेंस के हिसाब से और पाथ डिफरेंस के अनुसार। तो उम्मीद करते हैं बच्चों अब ये वाला आर्टिकल बच्चे आपको समझ आ गया होगा। ये क्विक रीजन है, इसमें थोड़ा सा फास्ट भी बोला जा रहा है, जल्दी से जल्दी आर्टिकल्स को नोट्स पहले ही पीडीएफ फॉर्म में शेयर कर दिए गए हैं, वीडियो को दोबारा से देख लें, डिटेल में देखें, स्टेप बाय स्टेप देखें। तो इसमें क्या किया है, सबसे पहले हमने ये Wave Optics के फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन की सीरीज, रिवीजन सीरीज का लेक्चर नंबर फोर अब आपके पास भेजा जा रहा है ऑन द यूट्यूब और as well as in the Google link. Thank you very much for watching this video. ठीक है, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में बताएँ।